नमस्कार, जय हिंद। मैं रवि मोहन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, स्वास्थ्य कुछ ठीक नहीं है, लेकिन जुनून है आप लोगों को कुछ पढ़ाने का। ठीक है, मेरा आपसे कहना है कि देखिए, आज चूंकि वैक्सीनेशन की वजह से मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है। जिन लोगों को कोविड हुआ हो वो लोग आफ्टर थ्री मंथ, मतलब तीन महीने के बाद वैक्सीनेशन जरूर करवाएं। और जिन लोगों ने अभी तक स्वस्थ रहते हुए भी अपना फर्स्ट वैक्सीनेशन या सेकेंड डोज वैक्सीनेशन नहीं करवाया है वो लोग जरूर करवाएं। और वैक्सीनेशन कोई भी हो, कोई भी वैक्सीन हो, आप लगवा सकते हैं। ठीक है, कोई बात नहीं, ज़्यादा समय न गवाए होते हुए हम लोग आते हैं। नया वीडियो लेकर के आया हूं नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता से संबंधित। किन किन व्यक्तित्वों ने नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया जो भारतीय थे, हम लोग बात कर लेते हैं तुरंत इस पर। देखिए, पहला आ जाता है हम लोगों के सामने रविन्द्रनाथ ठाकुर। जल्दी से देख लेते हैं, इनका जन्म होता है कोलकाता में 1861 में। इनका 7 मई को कोलकाता में जन्म हुआ। 7 अगस्त को ही, 7 मई के बाद 7 अगस्त को 1941 में इनका निधन हो गया। शांति निकेतन की स्थापना की इन्होंने 1901 में। कब की थी? 1901 में। शांति मतलब हमें कोई भी व्यक्ति एक रुपया दे दे तो हमें बड़ी शांति मिल जाती है, और यहाँ पे 1901 की बात हो रही है। मतलब हमारी फर्स्ट रैंक बन जाए तो भी हमें कितनी शांति मिल जाती है। तो आपको याद हो गया शांति निकेतन की स्थापना कब होती है? 1901 में। अब देख लेते हैं 1913 में पुस्तक गीतांजलि के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला था। कौन सी पुस्तक के लिए? पुस्तक गीतांजलि के लिए। कब मिला था? 1913 में। तो 1913 में साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। किस पुस्तक के लिए? पुस्तक गीतांजलि के लिए। चलिए, साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय और पहले ही एशियाई व्यक्ति थे ये। साहित्य के लिए ध्यान रखिएगा दोस्तों, प्रश्न फिर से आ रहा है यहाँ पे कि साहित्य के लिए पहला पुरस्कार मतलब नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले ये पहले भारतीय और पहले एशियाई व्यक्ति थे। चलिए एक और नया फैक्ट देख लेते हैं। एकमात्र कवि जिनकी दो रचनाओं को दो राष्ट्रों के राज सम्मान में भाग लिया, मतलब एकमात्र ऐसे कवि थे जिनकी दो रचनाएं थीं, वो दो रचनाएं दो राष्ट्रों का राष्ट्रगान बनी। कौन कौन से थी? भारत का था राष्ट्रगान जनगण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोमार बांग्ला। ठीक है, भारत का जनगण मन और दूसरा है बांग्लादेश का आमार सोमार बांग्ला। चलिए देख लेते हैं थोड़ा सा और इनके बारे में, क्योंकि जब व्यक्तित्व से संबंधित वीडियो लेकर आए हैं तो हम लोग इनके बारे में पूरा ही पढ़ेंगे।
अब देख लेते हैं 1915 ईस्वी में राजा जॉर्ज पंचम के द्वारा इन्हें नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था। नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था इनको कब? 1915 में। किसके द्वारा दोस्तों? जॉर्ज पंचम के द्वारा। अब देख लेते हैं 1919 ईस्वी में जलियांवाला बाग हत्याकांड की वजह से इन्होंने अपनी नाइटहुड यानी कि सर की उपाधि वापस कर दी थी। इन्होंने बोल दिया था, लो भाई अपनी वापस रख लो अपनी नाइटहुड की उपाधि। कब बोला था ये? जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था। कब हुआ था? 1919 में। बहुत विकराल हत्याकांड था वो, आप सभी को पता है। कौन व्यक्ति होगा जो अपने पुरस्कार नहीं लौटाएगा? कोई बात नहीं, पुरस्कार किसी व्यक्ति के मोहताज नहीं होते। टैगोर ने गांधी जी को महात्मा की उपाधि से सम्मानित किया था। किसने किया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि से सम्मानित किया था। इसी के एवज में एक बात और देख लो कि गांधी जी ने टैगोर को गुरुदेव की उपाधि से सम्मानित किया था। मतलब एक दूसरे को उपाधि दे ली इन्होंने। कोई बात नहीं, हमें इस पर, पर चर्चा नहीं करनी है। रचनाएं कौन कौन सी हैं इनकी वो देख लेते हैं। रचनाएं हैं इनकी गीतांजलि, पूर्वी, छड़का और नैवेद्य। गीतांजलि, पूर्वी, छड़का और नैवेद्य, ये चार रचनाएं हैं, लेकिन हमें याद कौन सी करनी है? गीतांजलि। चलिए अगला व्यक्तित्व है हमारा हरगोविंद खुराना। हरगोविंद खुराना जी के बारे में चलिए फटाफट से देख लेते हैं। जन्म होता है 9 जनवरी 1922 में। 1922 में इनका जन्म हो गया कहां पर? पंजाब में। पंजाब। अगला देख लेते हैं मृत्यु कब होती है? 2011 में 9 नवंबर को। ठीक है, इन्हें वर्ष 1968 में प्रोटीन संश्लेषण में न्यूक्लियोटाइड की भूमिका बताने के लिए चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। न्यूक्लियोटाइड की भूमिका बताई थी इन्होंने प्रोटीन के अंदर, तो 1968 में इन्हें चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। कोई बात नहीं, पद्म विभूषण कब मिलता है? उन्नीस सौ उनहत्तर, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। अगला फैक्ट देख लेते हैं जल्दी से। प्रमुख व्यक्ति हैं, व्यक्ति कौन है? मदर टेरेसा। आप लोगों ने जरूर इनका नाम सुना होगा। इनका जन्म हुआ था 29 अगस्त को, सॉरी 26 अगस्त को 1910 में। 26 अगस्त 1910 को इनका जन्म हुआ। मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ संतानवे में 5 सितंबर को। अगला फैक्ट देख लेते हैं, पूरा नाम क्या है इनका? अग्नेस गोंजा बोजायिजू। क्या नाम है? अग्नेस गोंजा बोयाजिजू। ठीक है, भारत रत्न इनको कब मिला था? 1980 में। 1980 में इनको भारत रत्न मिलता है। तो एक तरफ 1919 में क्या मिलता है? नोबेल पुरस्कार। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, नोबेल पुरस्कार मिलता है उन्नीस में और भारत रत्न कब मिल जाता है? 1980 में। एक साल बाद ही भारत सरकार मेहरबान हो जाती है और उनको क्या दे देती है? भारत रत्न। अब पद्मश्री कब मिलता है इनको? उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में इनको पद्मश्री पुरस्कार मिल गया। तो भारत की नागरिकता कब दे देती है नागरिकता? 1948 में। देखिए नागरिकता 1948 में मिलती है, पद्मश्री उन्नीस सौ बासठ में मिलता है, 1980 में भारत रत्न मिल जाता है। अब देख ले मेडल ऑफ फ्रीडम उन्नीस में। उन्नीस में क्या मिल जाता है? Medal of freedom. लेकिन कोई बात नहीं, इंपॉर्टेंट कौन कौन से हैं वो ये हैं भारत रत्न, पद्मश्री और भारत की नागरिकता और नोबेल पुरस्कार। इन चारों को ही हमको जल्दी से याद कर लेना है। 19 दिसंबर उन्नीस को बता चुका हूं, मानव कल्याण के लिए इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। अब आ जाते हैं, इनको करंट से जोड़ देते हैं। तो करंट से जोड़ देते हैं तो क्या 2016 में वेटिकन सिटी ने इनको में एक पोप फ्रांसिस थे, चर्च के पोप फ्रांसिस होते हैं, इन्होंने मदर टेरेसा को संत की उपाधि से विभूषित किया था। जिस तरह से बौद्ध भिक्षुओं में दलाई लामा हैं, ठीक है, वैसे ही पोप फ्रांसिस हैं किसके में? चर्च में, ईसाइयों के लिए, ठीक है। मदर टेरेसा को 2016 में वेटिकन सिटी में संत की उपाधि से सम्मानित किया गया था। किसने किया था? वो फ्रांसिस ने। अब प्रश्न पूछूँगा मैं आपसे क्या कि वेटिकन सिटी कहां पर स्थित है? तो वेटिकन सिटी स्थित है भैया रोम। रोम कहां पर है? इटली। तो हमारे रोम रोम में मदर टेरेसा, ठीक है, याद रखिएगा इस कोड को, रोम रोम में मदर टेरेसा, ठीक है। ये हो गया करंट से रिलेट हम लोगों ने कर दिया। 2016 जरूर याद रख लेना दोस्तों, इनको 2016 में संत की उपाधि से सम्मानित किया गया था, ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है। अब आ जाते हैं अगला पॉइंट। अगले महत्वपूर्ण व्यक्ति हैं सुब्रमण्यम चंद्रशेखर। जन्म हुआ था 19 अक्टूबर 1910 में, लाहौर में इनका जन्म हुआ था, पाकिस्तान उस समय लाहौर था। तो मृत्यु हुई थी 21 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को। अब इनको नेशनल मेडल ऑफ साइंस कब दिया गया था? उन्नीस सौ सड़सठ में। नेशनल मेडल ऑफ साइंस उन्नीस सौ सड़सठ में। पद्म विभूषण उन्नीस सौ अड़सठ में। उन्नीस सौ अड़सठ में इनको क्या मिल जाता है? पद्म विभूषण। अब इनको किस बात के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था वो देख लेते हैं। न्यूट्रॉन और ब्लैक होल की घटना की वजह से इनको उन्नीस सौ तिरासी में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इन्होंने न्यूट्रॉन और ब्लैक होल दोनों के बारे में बताया था, इस वजह से इनको क्या मिल जाता है? नोबेल पुरस्कार। कौन से वर्ष का? उन्नीस सौ तिरासी का।
चलिए अगला फैक्ट हम लोग पढ़ लेते हैं। अगला महत्वपूर्ण व्यक्ति कौन है? चंद्रशेखर वेंकटरमन उर्फ सीवी रमन। कोई बात नहीं, हम महान व्यक्तित्व के पीछे उर्फ नहीं लगाते, लेकिन आप याद करने के लिए कर सकते हो। जन्म क्या है? 7 नवंबर 1888 को तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ। 1888 में 7 नवंबर को, कहां पर? तमिलनाडु में। अब देखते हैं मृत्यु कब होती है। 21 नवंबर 1970 में। 21 नवंबर 1970 में इनकी मृत्यु होती है। भारत रत्न कब दिया जाता है इनको? उन्नीस सौ चौवन में। 1954 में सीवी रमन को क्या दिया गया था? भारत रत्न। प्रकाश के प्रकीर्णन और रमन प्रभाव की खोज के लिए इन्हें वर्ष 1930 के भौतिकी के क्षेत्र में क्या दिया गया था? नोबेल पुरस्कार। कब दिया गया था? 1930 में। क्या किया था इन्होंने? रमन प्रभाव के बारे में दुनिया को बताया था। प्रकाश के प्रकीर्णन और रमन प्रभाव दोनों के बारे में दुनिया के सामने एक प्रूफ लेके आए थे। तो 1930 में भौतिकी का इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। अब देख लेते हैं लेनिन गांधी पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तावन में इनको मिला था। रमन प्रभाव की खोज 28 फरवरी 1928 को हुई थी। फिर से बता देता हूं, रमन प्रभाव की खोज कब हुई थी? 28 फरवरी 1928 को। इसी खोज के कारण 28 फरवरी को प्रतिवर्ष क्या मनाया जाता है? जल्दी से बताइए। विज्ञान दिवस, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। याद रखिएगा भैया ये डेट 28 फरवरी। इस दिन क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। चलिए आगे हम लोग ध्यान दे लेते हैं अगले प्रमुख व्यक्तित्व पर। अगले प्रमुख व्यक्तित्व कौन है? वो है अमर्त्य सेन। इनका नाम आप लोग जल्द चर्चा में सुनते रहते होंगे। कई बार ये अर्थव्यवस्था को लेकर के वर्तमान सरकार को घेरते रहते हैं। अमर्त्य सेन का जन्म हुआ था 3 नवंबर 1933 को कोलकाता में। कब हुआ था? 3 नवंबर 1933 को। कहां पर हुआ था? कोलकाता में। सेन लगा है, सेन, ध्यान रखिएगा। चटर्जी, बनर्जी, सेन, ये कहां पर पैदा हुए हैं? ये हुए हैं बंगाल में, ठीक है, क्योंकि वहां से हमारी मुख्यमंत्री कौन है? ममता बनर्जी। कोई बात नहीं, उस पर ध्यान नहीं देना है। भारत रत्न कब मिला था इनको? 1999 में, 1999 में, 1999 में अमर्त्य सेन को। अगर देखे याद कैसे करना है, ये क्या नाम है इनका? अमर्त्य सेन, मतलब अमर। ये निन्यानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, ये अगर एक साल और चल जाते तो ये अमर हो जाते, मतलब 1999 पे ही रह गए, उन्नीस दो हजार में ये अमर हो जाते, एक साल और अच्छा काम कर लेते तो। लेकिन कोई बात नहीं, याद करना है हमें तो। अर्थशास्त्री के लिए उन्नीस का नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले ये पहले एशियाई व्यक्ति थे। कौन से व्यक्ति थे? पहले एशियाई। किस बात के लिए? अर्थव्यवस्था के लिए पहला पुरस्कार प्राप्त करने वाले, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले। पुस्तकें कौन कौन सी हैं? इनकी पुस्तकें हैं द आइडिया ऑफ जस्टिस, दूसरी है डेवलपमेंट एज फ्रीडम, तीसरी है ऑन एथिक्स एंड इकोनॉमिक्स। अब चौथी आती है जून 2021 में, हाल ही में इसका प्रकाशन हुआ है, होम इन द वर्ल्ड. इनकी पुस्तक है, जून 2021 में इसको रिलीज किया गया है। अब देख लेते हैं वेंकटरामन रामाकृष्णन के बारे में। प्रमुख व्यक्तित्व हैं और इन्होंने भी नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था। जल्दी से देख लेते हैं। जन्म हुआ था इनका उन्नीस सौ बावन में तमिलनाडु में। देखिएगा तमिलनाडु में जन्म बहुत सारे लोगों के हुए हैं, चंद्रशेखर वेंकटरमन का भी हुआ है। इस तरह से आप एक कोड बना सकते हैं, ठीक है ना। चलिए, जन्म उन्नीस सौ बावन में तमिलनाडु में। इन्हें वर्ष 2009 में कोशिका के अंदर प्रोटीन का निर्माण करने के लिए राइबोसोम की कार्यप्रणाली व संरचना के लिए रसायन क्षेत्र का पुरस्कार दिया गया था। कब दिया गया था? 2009 में। इन्होंने कोशिका के भीतर प्रोटीन की संरचना बता दी थी और उसकी खोज कर दी थी। चलिए अब देख लेते हैं पद्म विभूषण कब दिया गया था इनको? 2010 में। 2009 में इनको क्या मिलता है? 2009 में मिलता है इनको पद्म नोबेल पुरस्कार। और 2010 में क्या मिल जाता है इनको? पद्म विभूषण 2010 में। ये बताइए नोबेल पुरस्कार इनको किस बात क्षेत्र में दिया गया था? तो दिया गया था रसायन क्षेत्र में, रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार। देखिए अगला फैक्ट पढ़िए, 2012 महारानी एलिजाबेथ द्वारा नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित। बहुत महत्वपूर्ण है, करंट से जोड़ दीजिएगा। 2012 में इनको महारानी एलिजाबेथ ने, महारानी एलिजाबेथ कहाँ की हैं? लंदन की। इनको क्या दिया गया था? नाइट नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया था। अब आ जाते हैं एक महान व्यक्तित्व, आप लोगों को पता होगा मध्य प्रदेश PSC का फेवरेट क्वेश्चन है, अभी इस बार भी आया है। कौन सा है? नाम है कैलाश सत्यार्थी। कैलाश सत्यार्थी एक ऐसा नाम जिसने बहुत जल्दी बहुत बड़ा मुकाम हासिल कर लिया, लेकिन उसके पीछे का संघर्ष बहुत बड़ा था। इस व्यक्ति ने बच्चों के लिए बहुत अच्छा काम किया है। क्या काम किया है? बच्चों के लिए क्या खुलवाया? बचपन बचाओ, बचपन बचाओ करके एक आंदोलन चलाया। उस आंदोलन की वजह से इन्हें हजारों लाखों बच्चों को जो श्रम कारोबार में बंधे हुए थे, जो जबरदस्ती काम कर रहे थे, उन लोग बच्चों को मुक्त कराया और उनको शिक्षा दिला रहे हैं। चलिए इनके बारे में पढ़ लेते हैं। जन्म होता है 11 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में विदिशा मध्य प्रदेश के में। कोई बात नहीं, 11 जनवरी को मेरे जैसे एक छोटे से व्यक्ति का भी जन्म हुआ था, यहाँ पर भी देख लेते हैं। 11 जनवरी 11 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में विदिशा मध्य प्रदेश में कैलाश सत्यार्थी का जन्म होता है। वास्तविक नाम क्या है? कैलाश शर्मा। इन्होंने अपना नाम परिवर्तन करके सत्यार्थी कर दिया। लेकिन उन्नीस सौ तिरासी में बाल श्रम के खिलाफ बचपन बचाओ आंदोलन की स्थापना की। ध्यान दीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है। कब की थी? उन्नीस सौ तिरासी में। किस बात की? बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी। अगला पॉइंट देखते हैं। वर्ष 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ संयुक्त रूप से शांति का पुरस्कार दिया गया था। मलाला यूसुफजई कहाँ की हैं? जल्दी से आंसर दे दीजिए। मलाला यूसुफजई, चलिए आप बताएंगे, मैं भी बता देता हूं, पाकिस्तान की हैं ये। इन पर बम के द्वारा हमला किया गया था पाकिस्तान में आतंकवादियों के द्वारा। क्यों किया गया था? इन्होंने महिलाओं की शिक्षा के खिलाफ, शिक्षा के लिए वहां पर बहुत सारे प्रयत्न किए थे। इस प्रयत्न से आतंकवादी लोग नाराज हो गए थे कि भाई महिला कैसे, एक बुरके वाली महिला वहां पे कैसे पढ़ पा रही है, तो इस महिला के ऊपर बम से हमला करवा दिया। लेकिन ये कहाँ हार मानने वाली थी, इन्होंने भी अपना ठिकाना थोड़ा सा बदल करके अमेरिका पहुंच गई और अमेरिकी सरकार ने बहुत ज़्यादा इनके काम को सराहना दी और 2014 में क्या मिल गया इनको? कैलाश सत्यार्थी के साथ में संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार मिल गया। चलिए अगला हम पढ़ लेते हैं महत्वपूर्ण व्यक्तित्व अभिजीत बनर्जी। 21 फरवरी 1961 को मुंबई में इनका जन्म होता है। वर्ष 2019 में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था इनको, अभी हाल ही में मिला है 2019 में। किस बात का? 2019 में अर्थशास्त्र का। अभिजीत बनर्जी, आप लोगों को पता होगा बैंकिंग क्षेत्र में ये कार्यरत हैं। पुस्तक है इनकी पुअर इकोनॉमिक्स, बहुत अच्छी पुस्तक है, पढ़िएगा। जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो जरूर इसको पढ़ें। पुअर इकोनॉमिक्स करके पुस्तक है। 2019 में इनको अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। इस प्रकार हम लोगों ने देख लिया कि भारत के कौन-कौन से ऐसे व्यक्तित्व थे जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया है। उन लोगों के लिए हम लोगों ने हिस्ट्री भी देख ली, उनको करंट से भी कोरिलेट कर दिया। इस तरह से आपका नोबेल पुरस्कार से संबंधित कोई प्रश्न, इस बात को चैलेंज करता हूं मैं, एक प्रश्न बाहर नहीं जा सकता। ठीक है, हम लोगों ने पढ़ लिया है इसको। ऐसे ही छोटे-छोटे टॉपिक्स करके मैं जल्दी ही लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।